हेलो दोस्तों, सालों साल जब हम गैस को यूज़ करते हैं तो जो हमारा बर्नर है वो इस तरह से काला पड़ना स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ आप देख सकते हैं क्योंकि इसके ऊपर ना दूध भी निकल जाता है, तेल भी निकल जाता है, मतलब बहुत सारी चीज़ें क्योंकि हम इसको डेली में यूज़ करते हैं तो इस तरह से वो काला पड़ना स्टार्ट हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी टिप लेके आई हूँ जो कि मात्र दो मिनट में आपका जो बर्नर है ना एकदम क्लीन कर देगी। तो वीडियो पूरा देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा,
ताकि दोस्तों आपको हर चीज़ अच्छे से समझ आ जाए। चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक कटोरा और उसमें मैं डाल रही हूँ उबलता हुआ पानी। तो ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खोलता हुआ पानी इसमें लेना है हमें, ताकि जो हमारा बर्नर है वो एक ही बार में साफ़ हो जाए। ठीक है, यहाँ पे मैंने स्टील का लिया हुआ है, आप कांच के बर्तन में मत डालिएगा नहीं तो वो फूट जाएगा। <laughs> ये भी मैं बता देती हूँ क्योंकि एक बार मेरे साथ हादसा हो चुका है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ एक नींबू का रस। नींबू के रस में दोस्तों इतनी ताकत होती है कि ये गंदगी मिटा भी देता है और साथ में बर्तन को भी चमका देता है। तो मैंने उसको ले लिया है और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें हमारे गंदे बर्नर <laughs> मतलब कि जो काले हो गए हैं वो बर्नर को हम इसमें डाल देंगे।
यहाँ दोस्तों मैंने दोनों बर्नर को डाल दिया है ताकि दोनों बढ़िया से क्लीन हो जाए। और उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ एक सीक्रेट चीज़ जो कि बर्नर को बहुत ही इंस्टेंट साफ़ कर देगी, वो है ये इनो। तो इनो दोस्तों आप कोई सा भी फ्लेवर का ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे लेमन फ्लेवर का लिया हुआ है। एक पैकेट पूरा हमें डाल देना है और बस एक बार हम इसे मिक्स कर देंगे। वैसे तो इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी इस तरह से हम अच्छी तरह से इसे घुमा देंगे ताकि ये पूरा सा ही इसमें लग जाए। और उसके बाद हम इसको छोड़ देंगे कम से कम एक घंटे के लिए, ताकि जो बर्नर है हमारा बढ़िया से गल जाए। और यहाँ दोस्तों एक घंटा हो गया है, तो जो बर्नर है हमारा वो बहुत ही इंस्टेंट साफ़ हो जाएगा। ये बहुत बढ़िया से अभी गल चुका है, तो इसे हमें क्या करना है, थोड़ा सा साफ़ कर लेना है। ठीक है, तभी आप देखेंगे कि कितना ज़्यादा गंदा है ये, हाथ फेरने से ही ना इसकी गंदगी निकलती जा रही है, आप देख सकते हैं जैसे कि वीडियो में। तो इसे हम साइड में पहले निकाल लेते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसको घिसना पड़ेगा ताकि ये आराम से इसकी जो सारी गंदगी है ना वो निकल जाए। तो मैंने यहाँ पे एक थाली में उसे रख लिया है। कोई भी स्क्रब ले लीजिएगा आप, और जो भी बर्तन का साबुन या डिटर्जेंट आप यूज़ करते हैं उससे सिर्फ आपको हल्के हाथों से इसे साफ़ करना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप देख सकते हैं बहुत ही इंस्टेंट ये साफ़ होना स्टार्ट हो गया है। तो बस इसी तरह से हमें पूरे बर्नर को साफ़ कर लेना है। तो दोस्तों जो हल्के दाग हो जाते हैं ना वो इस तरह से स्क्रबर से हो जाएंगे, लेकिन साइड में इस तरह से ऑयल के दाग स्टेन हो जाते हैं, आप देख सकते हैं, वो भी इजीली निकल जाएंगे अगर आप इस तरीके से जो ये होता है ना स्टील वाला स्क्रबर, उससे साफ़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना ईजिली ये निकल रहा है। मैंने थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दी है वीडियो की, ताकि आपको ऐसा नहीं लगे कि मैंने कोई और बर्नर आपको दिखाया है, मतलब वीडियो में कोई झोल किया हुआ है। आप देख सकते हैं बहुत ही ईजिली ये क्लीन भी हो जाता है। ये देखिए कितना क्लीन हो गया है। तो इसी तरह से मैंने पूरा क्लीन कर लिया है। अब हमें इस तरह की एक सेफ्टी पिन ले लेना है, ताकि जो होल्स हैं वो अगर ब्लॉक हो गए हैं तो इस तरह से ना हमें उनको भी निकाल देना है। बहुत ही ईजिली निकल जाते हैं क्योंकि सभी जो होल्स हैं ना उनकी गंदगी पूरी तरह से गल चुकी है। और ये देखिए पूरा क्लीन हो गया है। हल्का सा मुझे यहाँ पे थोड़ा सा और लग रहा है तो मैं उसे भी साफ़ कर लेती हूँ। तो दोस्तों अगर आप ऐसे साफ़ करेंगे ना तो इतना क्लीन नहीं हो पाएगा, चाहे तो ट्राई करके देख लीजिए। और ये देखिए लग रहा है ना एकदम नए जैसा। <laughs> कलर भी देखिए आप कैसे काला पड़ गया था हमारा बर्नर और बिल्कुल क्लीन हो गया है। तो मैंने यहाँ पे दोनों बर्नर को साफ़ कर लिया है। तो दोस्तों एक बार ये टिप ना आप घर पे आजमा के ज़रूर देखिएगा, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल यानी कि RenuRecipes चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री श्याम। तभी आप देख सकते हैं बर्नर बिल्कुल नया हो गया ना। <laughs>